ओम शान्ते आज की तारीख है 23 सप्टेंबर 2024 तो आज विसेश अब्यक्त बाप दादा का महावाक के है ये इच्छा मात्रा माविद्या बनने की जो इस महने का टॉपिक चल रहा है तो हमें इच्छाओं पर कैसे कंट्रोल रखना है किस परकार इच्छाओं को जितना है प्यारे बापा आज बहुत सुन्दर ये महावाक को चारण कर रहे है आज का महावाक के है अनेक परकार की कामनाई सामना करने में विग्न डालती है जब यह कामना रखते हैं कि मेरा नाम हो मैं ऐसा हूँ मेरी से राई क्यों नहीं ली गए मेरा मुल्य क्यों नहीं रखा गया तब सेवा में विग्न पड़ते हैं मैं ऐसा हूँ मेरा नाम होना चाहिए मेरी सिराई क्यों नहीं पुछा गया मेरा मुल्य क्यों नहीं रखा गया तब सेवा में विग्न पड़ते हैं इसलिए मान की इच्छा को छोड़ देना है और स्वामान में तुम टिक जाओ तो मान आपकी परचाई के समान पिछे पिछे आएगी ये प्यारी बावा पूले हैं सुक्षम बात कि किस प्रकार हमारे एक इच्छा रखने से सेवाओं में भी विगन पड़ते हैं और ये कामनाई सामना करने के शक्ती में विगन डालती है ये भी एक सिक्रेट बात है जो बावा बता रहा है कि हम छोटी-छोटी कामनाई रख लेंगे इच्छा रख लेंगे तो ये सेवा में भी विगन डालती है सामना कرने में इविबिगन डालती है सामना करने की शक्ति फिर आत्मा में कम आता है क्योंकि अच्छाओं की गुलाम हो जाते है इसलिए बाबा गाइट करते है कि कभी भी यह नहीं सोचो कि मेरा नाम हो मेरा मान हो मेरी इसे राई पुछा जाए देह भीमान वला राई नहीं और बाबा कहते हैं कि अपनियन तो सब को देना ही है लेकिन अगर कोई नहीं लिया या कोई भी कारण ऐसा बना तो बाबा कहते हमें कभी भी क्यों क्या क्या को सन्ने करना है देह भीमान में नहीं आना है मेरा मुल्य क्यों नहीं रखा गया मेरा बात को क्यों नहीं वेट दिया गया ये सब सारा बाबा कहते सिवाव में विगन डालने का धार है तो आज का शौमान क्या रहेगा बाबा कहते शौमान में टिक जाओ तो आप मान सांज आपकी परशाई की तरह पीछे पीछे आएगे तो आज का बहुत सुन्दर श्वमान और मनंचिंतन भी लेंगे कि मैं आत्मा सदा नाम मान से प्रे रहने वाले हूँ कोई भी दिभान में आकर कैसे उल्टे संकल्प नहीं कर सकती हूँ मैं ब्राह्मन आत्मा सदा श्वमान में टिखने वाली बाप समान बनने वाली आत्मा इसलिए कोई भी प्रकार के व्यर्द संकल्प इच्छाओं के गुलाम नहीं हो सकती हूँ आश्या द्रड संकल्प अज करना है और बहुत सुन्दर मनंचिंतन भी करना है क्योंकि मनंचिंतन का एक बहुत अलग ही शेप्टर है और मनंचिंतन करेंगे तो आत्मा कई गुना शक्ति शाली बनेगी इसलिए चिंदन नमस्ष्य करना है ओम शंत